शुरू करेंगे इस वीडियो को निफ्टी फिफ्टी के साथ में। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मार्केट से रिलेटेड जो भी जानकारी है आपको समय समय पे जो है उपलब्ध होती रहेगी। ऐसी मेरी कोशिश रहेगी कि आपको जो है अच्छी जानकारी मार्केट से रिलेटेड अच्छे स्टॉक की जानकारी आपको सही समय पे मिलती रहे। जो इन्फॉर्मेशन आपकी काम की है वही आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी। फालतू की कोई भी इन्फॉर्मेशन जो कि मतलब ज़रूरी नहीं है, वो जो है फालतू में वो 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 जानकारी जो है दोस्तों आपको टाइम वेस्ट करने के लिए नहीं दी जाएगी। तो दोस्तों इस वीडियो में हम मार्केट में पिछले वीक में क्या हुआ या आने वाले वीक में क्या क्या नई चीज़ें मार्केट में होने वाली हैं, ठीक है, उसके बारे में जानेंगे। कुछ क्या स्टॉक हैं और कैसा किसका क्या लेवल चल रहा है, कहाँ पे बाई करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए, सेल करना चाहिए, ठीक है। तो कुछ जो कुछ चुनिंदा स्टॉक है उनके बारे में हम जो है चर्चा करेंगे। तो शुरू करते हैं वीडियो। बात करेंगे निफ्टी फिफ्टी की। तो निफ्टी फिफ्टी एक ही बात करें तो 145 पॉइंट की गिरावट जो है दर्ज की गई है फ्राइडे को। और दोस्तों दो दिन मार्केट के लिए काफ़ी बुरे गए हैं लगातार दो दिन। बात करें हम थर्सडे और फ्राइडे, बृहस्पतिवार और शुक्रवार की, तो दोनों दिन दोस्तों मार्केट के लिए एक बुरे सपने के जैसा थे। आ, सारे ही स्टॉक दोस्तों पिटे हुए थे, कोई भी स्टॉक ऐसा नहीं था जो कि मतलब अपने गेन कर रहा हो उस समय में। सारे ही स्टॉक जो है दोस्तों पिटे हुए थे। वीकली हम बात करें पिछले पाँच दिनों की तो पॉइंट फाइव परसेंट जो है इंडेक्स में गिरावट है ओवरऑल। लेकिन यहाँ देखिए दोस्तों मार्केट ने एक बार को जो है अट्ठारह सात सौ का जो लेवल था वो एक्वायर कर लिया था। उसके बाद जो है दोस्तों कितनी बड़ी गिरावट ये मान सकते हैं, सीधे सीधे आप मान सकते हैं 500 पॉइंट की गिरावट जो है हमें जो है दो दिन में देखने को मिली है। काफ़ी बड़ी गिरावट है, दोनों दिन जो है मार्केट जो है हिट पे रहे हैं। रीज़न दो रीज़न समझ में आते हैं इसके। एक फेड ने जो रेट बढ़ाई है सीधे सीधे उसको हम मान सकते हैं। यूएस मार्केट में जो मंदी है या रिसेशन जो यूएस में, यूके में या बाकी यूरोपियन कंट्री में देखने को मिल रहा है, उसका असर कहीं ना कहीं जो है इंडिया के ऊपर भी देखने को मिल रहा है। तो वही उसको हम सीधे सीधे एक रीज़न मान सकते हैं। तो ऐसे में दोस्तों हमें क्या करना चाहिए, अच्छे स्टॉक जो आपने ख़रीदे हुए हैं तो उसमें तो डरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर कोई स्टॉक आपके पास ऐसा है जिसके फंडामेंटल ख़राब है, कंपनी के ऊपर डेप्ट बहुत ज़्यादा है, ठीक है, या कंपनी जो है अच्छा नहीं कर रही है, ठीक है, बिल्कुल एक कबाड़ कंपनी आपने ख़रीद रखी है तो आपको डरने की ज़रूरत है। अगर आपने अच्छे स्टॉक ख़रीद रखे हैं तो आपको जो है डरने की ज़रूरत नहीं है ऐसे में। और जो पुराने इन्वेस्टर हैं वो समझते होंगे, आपदा में अवसर वाली जो कहावत है वो दोस्तों कहीं ना कहीं ऐसे समय में फिट बैठती है, क्योंकि कोविड के समय में लोग जो इमेच्योर लोग थे जिनको पेशेंस नहीं था वो लोग डर गए थे। उन्होंने जो है आधी आधी कीमत पे अपने शेयर बेच डाले। एक लाख का इन्वेस्टमेंट था तो पचास हज़ार पोर्टफोलियो वैल्यू उनकी हो गई कोविड के समय में और वो जो है बेच के निकल गए। लेकिन वहीं जो समझदार जो अच्छे इन्वेस्टर थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो है पैसा मार्केट में घुसाना शुरू किया, ठीक है, मार्केट में पैसा लगाना शुरू किया। जो औंधे मुँह स्टॉक गिरे हुए थे, अच्छे स्टॉक जो प्योर स्टॉक होते हैं, उनको जो है ख़रीदना शुरू किया और उन्होंने जो है दोस्तों चार चार पाँच पाँच गुना रिटर्न उन शेयर पे कमाया और जो है उन लोगों की चांदी कट गई है, हम ये कह सकते हैं अभी तक। तो समझदारी स्टॉक मार्केट में बहुत ज़रूरी है, गिरावट से कभी भी नहीं डरना है। अगर आपके पास अच्छा स्टॉक है तो उसको दोस्तों आप अवसर समझिए, ठीक है ना, उसको अवसर समझिए, उसको मौका समझिए, ठीक है, उसको अपॉर्चुनिटी समझ के जो है उसमें वहाँ पे बाइंग कीजिए और जो है क्वांटिटी अपनी बढ़ाइए। तो ठीक है दोस्तों, शुरू करते हैं। तो अगली चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। सेंसेक्स की बात करें तो दोस्तों सेंसेक्स का भी वही हाल है जो निफ्टी फिफ्टी का है, ठीक है। इसमें भी दोस्तों पॉइंट सेवन फाइव परसेंट की जो है गिरावट फ्राइडे के दिन हमें देखने को मिली है। और बात करें दोस्तों पाँच दिन की, तो पाँच दिन में आपको पता चलेगा कि बासठ पाँच सौ से बासठ पाँच सौ या इसको मान सकते हैं बासठ सात सौ, हम बासठ सात सौ से दोस्तों जो है इकसठ तीन सौ सैंतीस का लेवल इसका आ गया है, ठीक है। और ये अगर कहीं ना कहीं अगर हम इसको देखने जाएँ तो दोस्तों ये हमें तेरह सौ चौदह सौ पॉइंट की जो है गिरावट इसमें देखने को मिल सकती है। बहुत बड़ी दोस्तों ये गिरावट है सेंसेक्स में, ठीक है। सारे ही स्टॉक जो है आ, मतलब हीट को जो है महसूस कर रहे हैं, सारे ही स्टॉक पिटे हुए हैं इस समय में। तो कल के दिन दोस्तों क्या रहता है मार्केट का सिस्टम वो तो पता चलेगा कल के दिन ही, एक ऐसा माहौल रहता है। मेरे ख्याल से ये वीक जो है काफ़ी ज़्यादा करेक्शन मार्केट में हो चुका है। तो आने वाला जो वीक है वो कहीं ना कहीं पॉजिटिव जो है दोस्तों जा सकता है। ज़्यादा पॉजिटिव ना जाए, लेकिन हो सकता है थोड़ा बहुत पॉजिटिव भी अगर जाए तो भी एक अच्छी चीज़ हम उसको मान सकते हैं, ठीक है। बात करेंगे IRCTC की, तो IRCTC में आपको पता होगा दोस्तों ओ एफ एस जो है आया था, सरकार ने अपनी जो पाँच परसेंट होल्डिंग्स है, जो गवर्नमेंट के पास होल्डिंग्स थी, उसको जो है सरकार ने ओ एफ एस के थ्रू जो है उसका डाइवेस्टमेंट कर दिया है। और उसी वजह से जो इन्होंने जो फ्लोर प्राइस था छः सौ अस्सी का था, तो छः सौ अस्सी फ्लोर प्राइस होने की वजह से दोस्तों इस शेयर में काफ़ी ज़्यादा गिरावट पिछले दो तीन दिनों में हमें देखने को मिली है। आप चेक कीजिए पाँच दिन के चार्ट में शेयर जो है सात सौ चालीस रुपये के आसपास कहीं ट्रेड कर रहा था और सात सौ चालीस से दो, दोस्तों उन्हें मुँह शेयर गिरा है। जैसे ही अनाउंसमेंट हुआ कि सरकार जो है पाँच परसेंट हिस्सेदारी अपनी बेच रही है ओ एफ एक्स के थ्रू ऑफर फॉर सेल, ठीक है। अभी दोस्तों नेक्स्ट वीक क्या रहता है शेयर में इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन जहाँ तक मेरा अंदाज़ है, जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस है, उसके अकॉर्डिंग मैं बता दूँ कि शेयर जो है हमें अगर या तो गेन करता हुआ दिख सकता है, गेन करेगा तो 700 के लेवल को हमें 700 के लेवल के आसपास जाता हुआ दिखेगा। अगर दोस्तों गेन नहीं करता है तो वो मुझे लगता है कि 650 से छः सौ नब्बे पचानवे के बीच में जो है दोस्तों शेयर जो है ट्रे, ट्रेड कर सकता है इस वीक में। बाकी दोस्तों क्या इस लेवल पे इसको ख़रीदना मुनाफे का सौदा होगा? तो मेरा दोस्तों ये मानना है कि ये एक पी एस यू कंपनी है, ठीक है, पी एस यू कंपनी है और सरकार का जो इन्वॉल्वमेंट है काफ़ी ज़्यादा रहता है। तो सरकार का फोकस ये रहता है कि पहले जो है पब्लिक को वो दिया जाए, रिलीफ दिया जाए, है ना। वैसे तो कोई रिलीफ दिया नहीं जा रहा, लेकिन फिर भी हो सकता है कि कोई ऐसा डिसीजन लिया जाए कि पब्लिक को रिलीफ दिया जाए और ऐसा कोई पॉलिसी आ जाए जो कि कंपनी के अगेंस्ट में हो और जो है कंपनी को थोड़ा फेवर ना करे और किसी और चीज़ को फेवर करे तो वो चीज़ दोस्तों इसके लिए एक एक माइनस पॉइंट हो सकता है। तो इसमें दोस्तों जितना भी इन्वेस्टमेंट करें, सोच समझ के करें। मैं ये नहीं कह रहा कि इन्वेस्टमेंट ना करें, कंपनी दोस्तों बहुत कमाल की है और अभी तक कंपनी की देखें तो कंपनी की एक तरफा मोनोपोली चल रही है। लेकिन जैसे सरकार जो है अपनी हिस्सेदारी बेच रही है, प्राइवेटाइज प्राइवेटाइजेशन में लगी हुई है तो हो सकता है कल के दिन को कोई मार्केट में जो है दूसरा एक इनके अपोजिट में या इनके कंपटीशन में कोई दूसरा प्लेयर आ जाए, दूसरी कंपनी आ जाए तो हो सकता है दोस्तों इस शेयर में हमें गिरावट देखने को मिल सकती है और काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को हमें इस शेयर में उस समय पे मिल सकती है। तो इस चीज़ का दोस्तों विशेष ध्यान रखें, ठीक है। बाकी सजेशन दोस्तों ये है कि शेयर अगर और गिरता है, किसी वजह से 650 पे पहुंच जाता है, तो बेझिझक जो है तो दोस्तों शेयर को बाई करें, ठीक है, बिल्कुल भी, क्योंकि अच्छा शेयर अच्छा शेयर होता है और ये दोस्तों एक अच्छा शेयर है, 650 पे जाता है, 650 के आसपास अगर जाता है तो इसको बाई करें। और जो है जो लॉन्ग टर्म वाले हैं उनके लिए मैं बता रहा हूँ, शॉर्ट टर्म के लिए अभी मेरा कोई सजेशन नहीं है इस शेयर में, ठीक है ना। बात करेंगे आरती इंडस्ट्रीज़ के बारे में, तो शेयर दोस्तों पिछले कुछ समय से काफ़ी गिर चुका है शेयर, और शेयर जो है गिरने के पीछे का एक रीज़न मैं बता दूँ, इसका जो है डीमर्जर हुआ है आरती फार्मा के साथ में। तो जिन लोगों के पास मैं बता दूँ चार शेयर डीमर्जर से पहले चार शेयर आरती इंडस्ट्रीज़ के थे, उनको जो है दोस्तों एक शेयर मिलेगा आरती फार्मा का, ठीक है ना। और उसी हिसाब से जैसे आपके पास मान लीजिए चार के मल्टीप्लाई में थे तो तो ठीक है, लेकिन अगर आपके पास मान लीजिए पच्चीस शेयर थे आरती फार्मा के पास, तो आपको चौबीस के बदले जो है छः शेयर जो है दोस्तों आपको आरती फार्मा के मिलेंगे। और ये कब मिलेंगे उसके बारे में दोस्तों मुझे अभी कोई जानकारी नहीं है, मैंने कुछ ज़्यादा स्टडी नहीं किया है इस शेयर पे। तो अगर किसी को जानकारी चाहिए होगी तो मैं जो है थोड़ा खोजबीन के आपको जो है वो जानकारी देने की कोशिश करूँगा, आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं। तो दोस्तों ये जो शेयर है ये काफ़ी कमाल का शेयर है, पिछले कुछ समय से जो है दोस्तों गिरावट पे चल रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। पिछले दो तीन दिन में इस शेयर में भी काफ़ी मंदी हमें देखने को मिली है। और एक महीने की बात करें तो एक महीने में भी दोस्तों छः परसेंट की गिरावट हमें इस शेयर में देखने को मिल रही है। वहीं बात करें छः महीने की तो छः महीने में भी दोस्तों आठ परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिल रही है। और दोस्तों ये लेवल आप देख सकते हैं नौ सौ रुपये के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा था, वहाँ से दोस्तों अभी जो है दोस्तों छः सौ रुपये के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। आप मान सकते हैं इसको जो है लगभग तीस परसेंट की गिरावट, तीस चालीस परसेंट की गिरावट जो है दोस्तों ये हो सकती है, ठीक है। तो एक बहुत बड़ी गिरावट इस शेयर में है। और बात करें दोस्तों तो शेयर काफ़ी कमाल का है। और जो ब्रोकर हैं, ब्रोकर ने भी जैसे मैं बताऊं आपको, प्रभुदास लीलाधर, आरती इंड, वो आरती का नाम आ रहा है, आईसीआईसीआई डायरेक्ट और मॉर्गन स्टैनली, तो इस तरह के कुछ ब्रोकर हैं, उन्होंने रिकमेंडेशन किया है इस शेयर को होल्ड करने के लिए और जो नए इन्वेस्टर हैं बाई करने के लिए सात सौ पचहत्तर का टारगेट उन्होंने दिया है। हालांकि ये टारगेट दोस्तों काफ़ी पुराना है, जब उन्होंने टारगेट दिया था तो शेयर सात सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था और टारगेट देने के बाद दोस्तों शेयर अभी फ़िलहाल जो है छः सौ उनतीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। हालाँकि मेरा पर्सनल व्यू ये है कि शेयर कुछ हमें स्ट्रगल करता हुआ नज़र आ रहा है टेम्परेरी कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से या मार्केट का के जो सेंटीमेंट्स हैं उनकी वजह से, लेकिन शेयर हमें जो है कुछ समय के बाद जो है बाउंस बैक करता हुआ दिख सकता है। तो अभी बहुत अच्छे लेवल पे चल रहा है, जो लोग बाई करना चाहते हैं इस शेयर को जो है दोस्तों बाई कर सकते हैं। केमिकल सेक्टर का ये शेयर है। आ, आ, लोग जो है, और बात करें दोस्तों इसके लॉन्ग टर्म के रिटर्न की, मैं बताऊं इसको पाँच साल के रिटर्न, तो पाँच साल में दोस्तों एक सौ बत्तीस परसेंट के रिटर्न है, कोई ज़्यादा रिटर्न तो नहीं है। लेकिन यहाँ पे इस लेवल पे बात करें दोस्तों हम एक हज़ार रुपये के लेवल पे, दो सौ रुपये के लेवल से, तो पाँच गुना पैसा जो है दोस्तों अपने इन्वेस्टर का इसने करके दिया है। वहीं दोस्तों बात करें मैक्सिमम रिटर्न की, तो मैक्सिमम रिटर्न दोस्तों इसने जो है अट्ठावन हज़ार एक सौ चालीस परसेंट का रिटर्न दोस्तों इसने अपने इन्वेस्टर को अभी तक जो है दिया है। हमारे पास जो है मेरे ख्याल से उन्नीस सौ निन्यानवे, एक जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद का जो है डेटा हमारे पास अवेलेबल है। काफ़ी दोस्तों कमाल का शेयर है, आप रिटर्न से अंदाज़ा लगा सकते हैं। और ये जो रिटर्न है दोस्तों Infosys, ASIANPAINT, BERGERPAINT और बजाज फाइनेंस, उनसे जो है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा है परसेंटेज के मामले में। तो इस शेयर पे दोस्तों आप स्टडी कर सकते हैं, बहुत ही कमाल के लेवल्स पे चल रहा है। ऊपर से अगर आप देखें तो चालीस परसेंट के दोस्तों डिस्काउंट पे हमें ये अभी अवेलेबल है, ठीक है। और इसकी अगर हम सपोर्ट की बात करें दोस्तों, तो सपोर्ट को अगर हम देखें तो सपोर्ट से तो दोस्तों काफ़ी नीचे आ चुका है। सपोर्ट ये जो है अपनी तोड़ चुका है। और फ़िलहाल जो है दोस्तों सपोर्ट की बात करें तो 600 से नीचे इसकी सपोर्ट मुझे यहाँ पे देखने को मिल रही है, 550 के आसपास हो सकती है जो इसकी मेन सपोर्ट है, ठीक है। मैं लॉन्ग टर्म के हिसाब से बता रहा हूँ, शॉर्ट टर्म के हिसाब से मैं नहीं बता रहा हूँ, लॉन्ग टर्म के हिसाब से। और लॉन्ग टर्म के लिए तो दोस्तों कोई सपोर्ट या एसएल मायने नहीं रखती है, आपको जितना डिस्काउंट पे आ, मिले आप जो है उतना जो है दोस्तों उस शेयर को बाई करें, ठीक है। बात करें ASIANPAINT की, तो ASIANPAINT में भी दोस्तों वही है, इसमें भी पिछले कुछ समय से काफ़ी गिरावट हमें देखने को मिल रही है। दो एक दिन की गिरावट देखें तो दो परसेंट से अधिक है। और बात करें पाँच दिन की, तो पाँच दिन में साढ़े तीन परसेंट की गिरावट है, पिछले एक महीने में एक परसेंट की गिरावट है और छः महीने में दोस्तों पंद्रह परसेंट का कुछ रिटर्न भी हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और ये मैं लेवल बता दूँ आपको, तो इसका जो ये लेवल है दोस्तों पच्चीस सौ साठ रुपये का ये लेवल है, ठीक है ना। जो नीचे का लेवल है पच्चीस सौ साठ रुपये का लेवल है। वहाँ से शेयर ने जो है दोस्तों अपना बावन बी हाई भी हमें दिया है छत्तीस सौ रुपये का, काफ़ी कम समय में, ठीक है। लेकिन उसके बाद से दोस्तों शेयर जो है थोड़ा सा स्ट्रगल करता हुआ हमें नज़र आ रहा है। बीच में मोमेंटम पकड़ा था, ऊपर जाने लगा था, वापस जो है फिर से दोस्तों नीचे जा रहा है। तो मेरे ख्याल से आप जो लोग इसमें इन्वेस्टर हैं या जो फ्रेशर हैं, जो नए लोग इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं, ठीक है, ये जैसे दोस्तों एक साल का चार्ट है, एक साल के चार्ट में ये इसने अपना लो लगाया है और यहाँ पे दोस्तों इसने अपना हाई लगाया है। और यहाँ पे जो है दोस्तों डबल बॉटम भी, ओ सॉरी, ऊपर के लेवल पे जो है यहाँ पे दिख रहा है हमको, ठीक है।
तो इसमें दोस्तों करना क्या है, जो नए इन्वेस्टर हैं इसको अगर अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से थोड़ा और वेट कर सकते हैं सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ रुपये के लेवल का। वैसे अगर वहाँ तक नहीं गया तो फिर हो सकता है आपको जो है जो ये प्राइस है आपको जो है यहाँ पे अपॉर्चुनिटी इस लेवल पे भी मिस हो जाए। तो अगर आपको ख़रीदना ही है, इन अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना ही है तो लगभग पच्चीस परसेंट अपने अमाउंट का जो है आप ख़रीद सकते हैं। मान लीजिए आपको चार शेयर ख़रीदने हैं तो आप इसका एक शेयर जो है अभी ख़रीद सकते हैं और बाकी तीन शेयर जो है आप मतलब जैसे अगर आपको थोड़ा और कम पे मिलता है तो फिर अपना एक शेयर ख़रीद लीजिए, और कम पे मिलता है तो फिर एक शेयर ख़रीद लीजिए, और कम पे मिलता है तो फिर एक शेयर ख़रीद लीजिए। इस तरह से दोस्तों आप इसको जो है अपना ऐड कर सकते हैं। नहीं तो आप जो है दोस्तों सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ के लेवल का आप जो है दोस्तों वेट कर सकते हैं। वहाँ तक चला जाए तो नए इन्वेस्टर के लिए अच्छी चीज़ है है ना। आपको जो है अच्छे खासे डिस्काउंट पे शेयर मिल जाएगा। और बात करें तो फ़िलहाल जो है दोस्तों छत्तीस सौ रुपये के आसपास का हाई है और अभी फ़िलहाल जो है दोस्तों पंद्रह परसेंट लग के ऊपर से जो है पंद्रह बीस परसेंट के डिस्काउंट पे हमें मार्केट में अवेलेबल है, इस पर आप फोकस कर सकते हैं। BERGERPAINT का भी दोस्तों वही हाल है। BERGERPAINT मैं आपको दिखा देता हूँ कंपेरिजन में। तो BERGERPAINT दोस्तों, BERGERPAINT जैसे BERGERPAINT भी जो है जैसे ये तीन परसेंट गिरावट है इसमें ASIANPAINT में, तो इसमें जो है दोस्तों हमें लगभग डेढ़ परसेंट की गिरावट BERGERPAINT में भी जो है देखने को मिल रही है। तो BERGERPAINT भी दोस्तों काफ़ी अच्छे लेवल पे है, आप जो है BERGERPAINT को भी अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं, ठीक है। मैं बता देता हूँ BERGERPAINT के बारे में भी। तो BERGERPAINT में देखें पाँच दिन में तो इसमें भी दोस्तों हमें लगभग डेढ़ परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। वहीं एक महीने में देखें तो डेढ़ परसेंट की गिरावट और छः महीने में देखें तो तीन परसेंट का हमें कुछ छोटा मोटा रिटर्न इसका देखने को मिल रहा है। एक साल की बात करें तो एक साल में बीस परसेंट की गिरावट इस शेयर में हमें दोस्तों देखने को मिल रही है। जनवरी में शेयर काफ़ी अच्छे लेवल पर ट्रेड कर रहा था, वहाँ से फिर दोस्तों इसकी मैं सपोर्ट आपको बता देता हूँ, पाँच सौ साठ रुपये के आसपास की सपोर्ट है, ठीक है। और वही इसका दोस्तों बावन वीक लो भी इसका होना चाहिए जी, पाँच सौ चालीस रुपये के आसपास दोस्तों इसका बावन वीक लो है। और तो वही आप जो है उसको सपोर्ट मान सकते हैं पाँच सौ चालीस को ही। और इस लेवल पे दोस्तों ये काफ़ी अच्छा एक लेवल है बाइंग का, आप जो है इस लेवल पे जो है इस शेयर को बाई कर सकते हैं, ठीक है। और ये काफ़ी कमाल का शेयर है। रिटर्न की बात करें दोस्तों तो ASIANPAINT से ज़्यादा रिटर्न BERGERPAINT ने दिए हैं। लॉन्ग टर्म में देखने अगर हम जाएँ तो, या शॉर्ट टर्म में भी देखें तो BERGERPAINT कम गिरा है दोस्तों, ASIANPAINT जो है ज़्यादा गिरा है। तो आप इस पर भी जो है दोस्तों स्टडी कर सकते हैं अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने के लिए। तो दोस्तों हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक्स के मामले में एक शानदार शेयर है HAVELLS। आप सभी परिचित होंगे HAVELLS के शेयर से। ग्यारह सौ पचपन रुपये का भी लेवल चल रहा है। तो इसमें दोस्तों रिकमेंडेशन ये है, जो नए इन्वेस्टर हैं अगर इस शेयर को ख़रीदना चाहते हैं तो बहुत ही कमाल के लेवल्स पे अभी ये शेयर जो है हमें अवेलेबल है। पाँच दिन की बात करें तो एक परसेंट की गिरावट है, एक महीने की बात करें तो सात परसेंट की गिरावट है, छः महीने की बात करें तो सात आठ परसेंट का दोस्तों रिटर्न हमें देखने को मिल रहा है। और वहीं दोस्तों बात करें तो एक लो लेवल से इसने चौदह सौ रुपये का हाई भी हमें लगा के इस बीच में दिया है। एक महीने की बात करें, सॉरी एक साल की बात करें तो दस परसेंट की गिरावट है। ये दोस्तों इसका बावन वीक लो है और ये इसका बावन वीक हाई हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है इस बीच में। और ये बड़ा सा डब्लू इस शेयर ने बनाया था।
ठीक है। और फिलहाल जो है दोस्तों, फिलहाल शेयर हमें यहाँ पे नीचे जाता हुआ दिख रहा है और मेरे ख्याल से हो सकता है दोस्तों यहाँ पे एक डब्लू बनाने की तैयारी में फिर से देखा जा सकता है, ठीक है। तो अभी दोस्तों करना क्या है, करना ये है कि आप जो है अगर जो लोग बाई करना चाहते हैं इस लेवल पे बाई कर सकते हैं, फोर्टी परसेंट अपने इन्वेस्टमेंट का इसमें लगा सकते हैं। मतलब आपको जो है दस हज़ार का ख़रीदना है तो आप अभी जो है चार हज़ार का ख़रीद सकते हैं, ठीक है। और आप वेट कर सकते हैं यहाँ से पचास साठ रुपये के और डिस्काउंट का, यानी कि ग्यारह सौ रुपये से नीचे के लेवल का आप वेट कर सकते हैं और अपना पूरा अमाउंट जो है दोस्तों इसमें जितने का आपको ख़रीदना है तब आप इसमें जो है बाइंग कर सकते हैं। और नेक्स्ट वीक दोस्तों हम देखेंगे कल कैसी रहती है इन सभी शेयरों के बारे में, क्या सिचुएशन रहती है वो हम देख के जो है फिर आगे जो है कुछ रहेगा तो हम बताएंगे। बात करेंगे एफएमसीजी सेक्टर के शेयर के जुबिलेंट फूड वर्क्स लिमिटेड के बारे में। तो दोस्तों शेयर काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है और अभी फ़िलहाल हमें बहुत ही अच्छे प्राइस पे मार्केट में अवेलेबल है। हो सकता है इससे भी नीचे शेयर चला जाए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि यहाँ से जो है मैं बता रहा हूँ तो यहाँ से जो है शेयर बढ़ जाएगा, शेयर जो है हो सकता है इससे भी नीचे चला जाए। इसका दोस्तों बावन वीक लो, लो है, मैं यहाँ पे चार्ट में आपको दिखा देता हूँ, छः मंथ के चार्ट में एक साल जी यहाँ पे चार सौ पचास रुपये के आसपास का दोस्तों, चार सौ इक्यावन, चार सौ पचास रुपये का इसका बावन वीक लो है। और बावन वीक हाई की बात करें तो आठ सौ रुपये के ऊपर जो है दोस्तों इसका बावन वीक हाई है। फिलहाल वहाँ से जो है नीचे के लेवल से दोस्तों सत्तर रुपये ऊपर शेयर ट्रेड कर रहा है। तो आपको करना ये है, अगर जो लोग बाई करना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छे लेवल पे अवेलेबल है, आप जो है इस शेयर को यहाँ पे बाई कर सकते हैं, ठीक है। और अगर और वेट करना चाहते हैं तो पाँच सौ रुपये से नीचे का दोस्तों यहाँ पे वेट कर सकते हैं। पाँच सौ रुपये से नीचे अगर जाता है तो आप जो है वहाँ पे बाई कर सकते हैं। एक अच्छी चीज़ दोस्तों ये है, जो भी कमाल के शेयर हैं आपको जैसे बाई करना है, आप अगर बिजी रहते हैं तो आप दोस्तों जीटीटी एक ऑर्डर होता है, आप जानकारी होगी आपको, जीटीटी ऑर्डर आप प्लेस करके रख सकते हैं। जैसे इस शेयर को आपको लगाना है पाँच सौ रुपये से नीचे तो उसमें प्राइस बिलो फाइव हंड्रेड करके आप जो है उसको लगा सकते हैं सिर्फ बाइंग के लिए। अगर आप सेलिंग के लिए भी लगाएंगे उसमें तो दोस्तों वो आपसे पर डे जो है ऑथेंटिकेशन जो है ऑथराइजेशन मांगेगा सी एस डी एल की, जो आप पिन डाल के जो है ऑथराइज करते हैं, है ना। तो आप सिर्फ जो है दोस्तों बाई के लिए आप प्राइस बिलो फाइव हंड्रेड करके लगा सकते हैं या जो भी प्राइस पे आपको लेना है। दोस्तों शेयरों की बात हो गई अभी तक, उसके बाद हम बात करते हैं अब IPO के बारे में। तो आपको पता होगा ABANS का IPO लास्ट वीक जो है मार्केट में वो आया था, ठीक है। आपने सब्सक्राइब किया होगा, मैंने तो इस शेयर को जो है अवॉइड करने के लिए आपसे कहा था, ठीक है। मैंने बोला था इससे जो है ये मैंने तीनों शेयर से तीनों शेयर से से जो है दूर रहने को बोला था, सजेस्ट किया था, ठीक है। फिर भी बता देते हैं दोस्तों, तो ये जो है हमें इस वीक में लिस्ट होता हुआ दिख सकता है, तो ये दोस्तों इसकी डेट है, ठीक है, opening date, closing date close हो चुका है और बीस को जो है दोस्तों अलॉटमेंट हो जाएगा, इक्कीस को रिफंड आ जाएगा। बीस यानी कि दोस्तों कल परसों के दिन ये दोस्तों अलॉट हो जाएगा सभी लोगों को और रिफंड इनिशिएट हो जाएगा इक्कीस तारीख को और बाईस को जो है डीमैट में ट्रांसफ़र हो जाएगा और तेईस को दोस्तों इसकी लिस्टिंग हो जाएगी। यानी कि मेरे ख्याल से फ्राइडे का दिन है तेईस तारीख का, तेईस तारीख के दिन जो है दोस्तों इसकी लिस्टिंग हो जाएगी। और लिस्टिंग का दोस्तों क्या अनुमान है? लिस्टिंग का अनुमान मेरा ये है कि टेन परसेंट प्लस माइनस में दोस्तों ये जो है लिस्ट हो सकता है, टेन परसेंट प्लस या टेन परसेंट माइनस में, उससे ज़्यादा ऊपर नीचे जाने की संभावना इसमें अभी नहीं दिख रही है। जीएमपी की बात करें तो जीएमपी इसको जो है दोस्तों डिस्काउंट पे लिस्ट होते हुए दिखा रहा है, मैं आपको जीएमपी दिखा देता हूँ। ये यहाँ पे है दोस्तों, ये ABANS होल्डिंग्स पे हम आ गए हैं। तो बाकी जो है जीएमपी इसका अभी दोस्तों जीरो रुपये पे चल रहा है और रेटिंग भी जो है दोस्तों वन स्टार है इसकी और अभी फ़िलहाल जैसे 270 पे अलॉटमेंट होती है तो 270 पे ही लिस्ट होने की दोस्तों संभावना दिखा रहा है। तो भाई मैंने बताया टेन परसेंट प्लस माइनस में कहीं भी दोस्तों ये IPO में लिस्ट होता हुआ दिखाई दे सकता है। इसके अलावा दोस्तों एक दूसरा IPO दोस्तों जो हमें लिस्ट होते हुए देखने को मिलेगा इस वीक में, वो है दोस्तों SULA विनयार्ड, ठीक है। और इसकी बात करें दोस्तों तो चार रुपये के डिस्काउंट पे ये शेयर जो है, ये IPO जो है लिस्ट हो सकता है। तीन सौ सत्तावन पे अगर अलॉट होता है तो तीन सौ तिरपन पे दोस्तों ये लिस्ट हो सकता है, ऐसा जो है जीएमपी सजेस्ट कर रहा है। लेकिन दोस्तों मेरा वही अनुमान है इसमें भी कि मैक्सिमम जो है माइनस प्लस दस परसेंट पे दोस्तों ये शेयर जो है मार्केट में हमें लिस्ट होते हुए देखने को मिल सकता है। और लिस्टिंग दोस्तों कब होनी है? बाईस बारह दो हज़ार बाईस को इसकी लिस्टिंग होनी है और अलॉटमेंट दोस्तों उन्नीस को हो जाएगी, ठीक है, उन्नीस बारह को अलॉटमेंट हो जाएगी तो बीस बारह को दोस्तों रिफंड आ जाएगा, ठीक है। और इक्कीस को जो है दोस्तों ये क्या होगा आपका ट्रांसफ़र हो जाएगा डीमैट में, ठीक है ना। और बाईस को दोस्तों ये जो है लिस्ट होते हुए हमें देखने को मिल जाएगा मार्केट में। इसके अलावा दोस्तों एक IPO और था, ये ये आ गया है LANDMARK कार, लग्जरी कार का ये IPO दोस्तों, ये भी हमें डिस्काउंट पे लिस्ट होते हुए देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ये जो IPO है ये भी हमें पाँच रुपये के डिस्काउंट के साथ लिस्ट होता हुआ नज़र आ सकता है। पाँच सौ छः रुपये पे अगर अलॉटमेंट होती है तो पाँच सौ एक रुपये पे, यानी कि तीनों जो IPO हैं दोस्तों वो हमें डिस्काउंट पे जो है लिस्ट होते हुए देखने को मिल सकते हैं। और ये दोस्तों लिस्ट कब होना है? तेईस दिसंबर को दोस्तों ये लिस्ट हो, होना है। यानी कि दोनों जो आई, तीनों जो IPO हैं दोस्तों ये बृहस्पतिवार और शुक्रवार को मार्केट में लिस्ट होते हुए नज़र आ सकते हैं और डिस्काउंट पे दोस्तों ये शेयर हमें लिस्ट होते हुए नज़र आ सकते हैं। अगर हाँ, ये अगर हो सकता है कि मार्केट उस दिन अच्छा अगर गेन करे मार्केट अगर ग्रीन में चल रहा हो उस टाइम पे, ग्रीन में ओपन हो उस दिन और ग्रीन में रहे तो कुछ संभावना है दोस्तों कि दस बीस रुपये के प्रॉफिट के साथ जो है दोस्तों ये लिस्ट हो जाए। वरना अनुमान अभी यही है कि ये दोनों, ये तीनों जो IPO हैं वो लिस्ट होते हुए दिख सकते हैं हमें डिस्काउंट के साथ। इसके अलावा दोस्तों दो IPO ओपन हो जाएंगे मार्केट में। एक है KFin टेक्नोलॉजी, आठ रुपये का इसका जीएमपी चल रहा है अभी। इसकी मैंने दोस्तों वीडियो बनाई हुई है, आप जो है उस वीडियो को जाके जो है चेक कर सकते हैं। वहाँ पे जो है आप उससे आप जो है मेरी जो एडवाइस है इस शेयर के बारे में, मैंने सब्सक्राइब करने के लिए इसको बोला है, ठीक है ना। आप उस वीडियो को जो है दोस्तों देख सकते हैं। आठ रुपये का इसका जीएमपी देखने को मिल रहा है और मैंने दोस्तों सब्सक्राइब करने को तब बोला है जब इसका जीएमपी दोस्तों मेरे ख्याल से चालीस रुपये का जब पार चला जाएगा तब बोला है मैंने इसको सब्सक्राइब करने के लिए, अभी नहीं बोला है। तो जीएमपी को दोस्तों देखते रहना, चालीस से ऊपर जीएमपी जाता है तो आप जो है इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो ये ओपन हो जाएगा दोस्तों मंडे को, आप इस पर जो है ध्यान दे सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एक Elin Electronics का IPO मार्केट में आया है, ठीक है। और इसका देखें दोस्तों तो काफ़ी शानदार इसका जो है जीएमपी अभी चल रहा है। तो इसको तो मैंने बोल दिया है, इसको मैंने क्लियरली बोल दिया है, इसको दोस्तों आप जो है सब्सक्राइब कर सकते हैं, इस IPO को दोस्तों आप खरीद सकते हैं, ठीक है। तो ये भी जो है दोस्तों मंडे के दिन आपको ओपन होते हुए दिख जाएगा, आप जो है इसमें अपना इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है, जानकारी मैंने आपको विस्तार से जानकारी देने की कोशिश की है आ, सभी चीज़ों की, और बहुत सारी चीज़ें तो ऐसी हैं, काफ़ी शेयर मेरे छूट गए हैं जो मैं बताना चाहता था, लेकिन ज़्यादा लंबी वीडियो है दोस्तों मैं भी नहीं बनाना बना मैं भी नहीं बना सकता हूँ, और आप भी जो है देखते देखते उसको जो है उब जाएंगे, ठीक है। तो ज़्यादा बड़ी वीडियो मैं बनाना नहीं चाहता हूँ, इसलिए मैं मैं चाहता हूँ कि मैं एक वीडियो में एक शेयर के बारे में ही बात करूँ, और जिसको वो शेयर में इंटरेस्टेड है वो उस वीडियो को देखे, जिसको नहीं इंटरेस्टेड है वो ना देखे। तो ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।